हाय, मैं हूँ योशु, मायापुरी न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है। साउथ के सुपरस्टार रजनीकांत को आज ही सुबह हॉस्पिटल में एडमिट किया गया। बता दें कि रजनीकांत काफी दिनों से हैदराबाद में अपनी अगली फिल्म के लिए शूट कर रहे थे। सेट से कई लोग कोरोना वायरस पॉजिटिव पाए गए, जिसके बाद रजनीकांत का भी कोरोना वायरस टेस्ट हुआ था, लेकिन वो नेगेटिव निकल कर आया। 22 दिसंबर से रजनीकांत ने खुद को आइसोलेट कर लिया था और उनको क्लोजली मॉनिटर किया जा रहा था। रजनीकांत को कोरोना वायरस नहीं है और उनको कोरोना वायरस के कोई सिम्टम्स भी नहीं है, लेकिन उनके ब्लड प्रेशर में काफ़ी फ्लक्चुएशन आ रहा है, जिसके चलते उनको हॉस्पिटल में एडमिट किया गया। अब जब तक पूरी तरह से उनका ब्लड प्रेशर स्टेबल नहीं हो जाता, तब तक उनको हॉस्पिटल से डिस्चार्ज नहीं किया जाएगा। ब्लड प्रेशर के फ्लक्चुएशन के अलावा रजनीकांत को और कोई सिम्टम्स नहीं है।
शाहरुख खान की फिल्म डॉन 2 को 9 साल हो चुके हैं। नाइन्थ एनिवर्सरी की खुशी में फरहान अख्तर ने एक पोस्ट शेयर किया और उनके पोस्ट से ऐसा लग रहा है कि वो हिंट कर रहे हैं डॉन 3 की तरफ। जैसे कि आपको पता है कि 9 साल से डॉन 3 नहीं बना है, लेकिन फिर भी फरहान अख्तर इस पोस्ट से कुछ ऐसे हिंट्स दे रहे हैं जिससे ऐसा लग रहा है कि जल्द डॉन 3 बन सकता है। डॉन एक ऐसी फिल्म फ्रेंचाइजी है जिसे देखने के लिए सब काफ़ी ज़्यादा बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। फैंस तो काफ़ी टाइम से डिमांड कर रहे हैं कि डॉन 3 भी बनना चाहिए। फरहान अख्तर ने डॉन के नाइन्थ एनिवर्सरी पर ये कहा, 9 years in counting, the chase is still on, here celebrating 9 years of Don 2। इसमें जब उन्होंने ये कहा the chase is still on, इस लाइन को ही पकड़ लिया फैंस ने और अब ऐसी उम्मीद लगाई जा सकती है कि डॉन 3 जल्द बनने वाला है। ऋचा चड्ढा और अली दोनों ही रिलेशनशिप में काफ़ी टाइम से हैं और दोनों इस साल शादी करने जा रहे थे। इस साल मार्च अप्रैल के महीने में दोनों की शादी फिक्स्ड हो गई थी, लेकिन इतने सारे प्लानिंग करने के बाद भी उनकी शादी नहीं हो पाई कोरोना वायरस के चलते। अब जब आए दिन इंटरव्यूज में पूछा जाता है ऋचा चड्ढा से कि वो कब शादी कर रही हैं, तो उन्होंने ऐसा कहा कि लास्ट टाइम जब हमने प्लान किया था तो आप सबको तो पता ही है कि क्या हुआ था, कि कैसा ये प्लान गया था। अब ऋचा चड्ढा ने अपनी शादी के बारे में बात करते हुए ये कहा कि जब तक वैक्सीन सामने नहीं आ जाती तब तक वो शादी नहीं करेंगी। उन्होंने ऐसा अल्टीमेटम दे दिया है कि नो वैक्सीन नो मैरिज, यानी कि एक बार इंडिया में वैक्सीन आ जाए तब कह सकते हैं कि जल्द ही ऋचा चड्ढा शादी करने वाली हैं।
Bollywood एक्टर ऋतिक रोशन को थिएटर्स में स्पॉट किया गया फिल्म वंडर वुमन 1984 देखते हुए। बता दें ये फिल्म हाल ही में ही रिलीज हुई है और ऋतिक रोशन गैल गैडोट के एक बहुत बड़े फैन हैं, जिसके चलते उनको ये मूवी देखनी थी। वहीं थिएटर से ऋतिक रोशन के ऐसे ढेर सारे पिक्चर्स हैं जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। यहाँ हम देख सकते हैं कि ऋतिक रोशन थिएटर के सीट में बैठे हैं, मास्क पहने हुए और अपना मूवी एंजॉय कर रहे हैं। ऋतिक रोशन ने इस फिल्म को देखते हुए इस फिल्म को काफ़ी अप्रिशिएट किया और गैल गैडोट को अप्रिशिएट किया, जिसके चलते गैल गैडोट का भी रिस्पॉन्स आया। वो बहुत खुश हुई कि ऋतिक रोशन को उनकी मूवी अच्छी लगी और उन्होंने इस मूवी को एंजॉय किया। काफ़ी टाइम से फिल्म बैजू बावरा की बात चल रही है। पहले ऐसा कहा जा रहा था कि इस फिल्म में मेन रोल में नजर आएंगे रणवीर सिंह और रणवीर सिंह के साथ साथ एक बार फिर नजर आने वाली है आलिया भट्ट। लेकिन उसके बाद ऐसे रूमर्स आने लगे कि रणवीर सिंह नहीं बल्कि रणबीर कपूर इस फिल्म में आलिया भट्ट के साथ नजर आएंगे। वेल, बता दें कि हाल ही में रणबीर कपूर ने कंफर्म कर दिया है कि वो बैजू बावरा नहीं कर रहे हैं। साथ ही में अगर हम रिपोर्ट्स की माने तो ऐसा कहा जा रहा है कि रणवीर सिंह भी ये फिल्म नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो बहुत ज़्यादा बिजी है और अपने डेट्स इस फिल्म को नहीं दे पाएंगे। अब जबकि ये फिल्म रणबीर कपूर भी नहीं कर रहे हैं और ना ही रणवीर सिंह, तो सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क ये आता है कि अब ये फिल्म करेगा कौन। ये देखना काफी दिलचस्प होगा कि ये फिल्म किसके हाथ आती है। साहो फेम डायरेक्टर सुजीत काम कर सकते हैं विकी कौशल के साथ। जी हाँ, बता दें कि विकी कौशल की एक अपकमिंग फिल्म आ रही है। ये फिल्म क्राइम के ऊपर बेस्ड है। इस फिल्म का जो स्क्रिप्ट है वो पूरी तरह से लॉक कर दिया गया है। सुजीत काफी इंटरेस्टेड है विकी कौशल के साथ इस फिल्म में काम करने के लिए। विकी कौशल को ये फिल्म ऑफर हुई है, लेकिन अब तक विकी कौशल ने इस पर कोई कंफर्मेशन नहीं दिया है। बता दें कि विकी कौशल काफी ज्यादा बिजी चल रहे हैं अपनी फिल्मों के चलते, एज वो अपकमिंग फिल्म इमॉर्टल ऑफ अश्वत्थामा में नजर आएंगे, जो one of the most anticipated film बताई जा रही है विकी कौशल की। इस फिल्म के लिए विकी कौशल को अपना वेट 115 तक करना है, जिसके चलते विकी कौशल जिम में काफी मेहनत करते हुए नजर आ रहे हैं। बॉलीवुड एक्ट्रेस अनुष्का शर्मा एक एक्ट्रेस होने के साथ-साथ एक फिल्म बैनर की हेड भी हैं। अनुष्का शर्मा के बैनर के अंडर एक और फिल्म बनने जा रही है। बता दें कि इस फिल्म का नाम भी आउट हो चुका है। इस फिल्म का टाइटल है कनाडा और इस फिल्म की स्पेलिंग के ए एन ई डी ए है। अगर हम रिपोर्ट्स की माने तो ऐसा कहा जा रहा है कि इस फिल्म में सनी कौशल मेन लीड में नजर आएंगे और इस फिल्म को डायरेक्ट करने जा रहे हैं N H ten fame Navdeep Singh. Anushka Sharma के बैनर के अंडर कई सारे ओ टी टी प्लेटफॉर्म के प्रोजेक्ट्स भी बने हैं, जैसे कि पाताल लोक, जिसे फिल्म फेयर अवार्ड भी मिला है। इतने सक्सेसफुल प्रोजेक्ट्स के बाद अब अनुष्का शर्मा और भी फिल्म ट्राई कर रही हैं जो सक्सेसफुल हो सकते हैं और जो चल सकते हैं। बॉलीवुड एक्टर रणबीर कपूर इन दिनों ढेर सारे इंटरव्यूज देते हुए नजर आ रहे हैं। बता दें कि रणबीर कपूर की फैन फॉलोइंग काफ़ी अच्छी है, लेकिन एक चीज़ जो रणबीर कपूर की मिसिंग है वो है उनकी सोशल मीडिया प्रेजेंस। अगर आप ये सोच रहे हैं कि वो टाइम कब आएगा जब रणबीर कपूर सोशल मीडिया पर होंगे और क्या वो टाइम आएगा कि भी नहीं, तो ये आपके लिए गुड न्यूज़ है, क्योंकि रणबीर कपूर ने एक रीसेंट इंटरव्यू में हिंट दिया है कि वो जल्द ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में डेब्यू करने जा रहे हैं। बात करते हैं इंस्टाग्राम की। जी हाँ, ऐसा कहा जा रहा है कि रणबीर कपूर जल्द ही अपना इंस्टाग्राम अकाउंट बनाने जा रहे हैं। कुछ समय पहले ही रणबीर कपूर की बहन करीना कपूर ने अपना इंस्टाग्राम डेब्यू दिया था, जिसके चलते फैंस काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो गए थे। गौहर खान ने हाल ही में अपने वेडिंग की अनाउंसमेंट बहुत ही धूम धमाके से की अपने सोशल मीडिया पर। इंस्टाग्राम पर कुछ दिन पहले गौहर खान ने एक क्यूट सी वीडियो शेयर की अपने होने वाले पति के साथ। ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल हुई सोशल मीडिया पर, क्योंकि दोनों ही इस वीडियो में काफ़ी अडोरेबल लग रहे थे और मेजर कपल गोल्स देते हुए नजर आए। वहीं बता दें कि गौहर खान की वेडिंग के रस्में शुरू हो चुके हैं। आए दिन गौहर खान अपने वेडिंग के रस्मों से और फंक्शन से कोई ना कोई फोटो शेयर करती रहती हैं जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। मेहंदी की और हल्दी की रस्म की फोटो गौहर खान ने शेयर की और इसी के चलते कई सारे वीडियोस भी सामने आ रही हैं इंटरनेट पर। हर फोटो में हम गौहर खान का आउटफिट देख सकते हैं। आउटफिट के साथ साथ गौहर खान खुद भी काफ़ी खूबसूरत लग रही हैं। बॉलीवुड एक्ट्रेस अनुष्का शर्मा ने इस 2020 में ये अनाउंस किया कि वो प्रेग्नेंट है। विराट कोहली ने अनुष्का शर्मा के साथ एक फ़ोटो डाली जिसमें उनका बेबी बम्प नजर आया। अब आए दिन अनुष्का शर्मा को मुंबई सिटी में स्नैप किया जाता है और उनका बेबी बम्प भी हम देख सकते हैं। हाल ही में अनुष्का शर्मा को मुंबई में अपने डेंटिस्ट के पास जाते हुए स्पॉट किया गया। यहाँ हम अनुष्का शर्मा को ब्लैक अटायर में देख सकते हैं। हम देख सकते हैं कि अनुष्का शर्मा ने बड़ा ही कंफर्टेबल ब्लैक कलर का लूज ड्रेस पहना है और इस कंफर्टेबल कैजुअल वेयर को और ज़्यादा कंफर्टेबल बनाने के लिए अनुष्का शर्मा ने वाइट स्नीकर्स पहने हैं इस पूरे लुक को कंप्लीट करने के लिए। अनुष्का शर्मा ने रिस्पॉन्सिबल सिटीजन की तरह मास्क भी पहना है और बता दें कि इसमें हम अनुष्का शर्मा का बेबी बम्प भी देख सकते हैं। कुछ महीने में ही अनुष्का शर्मा एक नन्हे से बच्चे को जन्म देने वाली हैं।
प्रियंका चोपड़ा इन दिनों यूके लंदन में है, अपनी अगली हॉलीवुड फिल्म की शूटिंग कर रही हैं, लेकिन यूके में न्यू कोरोना वायरस स्ट्रेन के चलते लॉकडाउन कर दिया गया है, जिसके चलते अब प्रियंका चोपड़ा लंदन में ही फंस चुकी हैं। लॉकडाउन के चलते हुए भी इस क्रिसमस हॉलिडे सीजन को काफी ज्यादा एंजॉय करती हुई नजर आ रही है प्रियंका चोपड़ा। हाल ही में प्रियंका चोपड़ा ने क्रिसमस ईव के मौके पर अपने इंस्टाग्राम पर एक फ़ोटो शेयर की। इस फोटो में हम प्रियंका चोपड़ा के साथ-साथ उनके हस्बैंड निक जोनस को देख सकते हैं। दोनों ने काफ़ी हैवी विंटर आउटफिट पहने हैं, जिससे ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि वहाँ कितनी ज़्यादा ठंड हो रही होगी। इस पूरे फोटो में सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग है प्रियंका चोपड़ा के ग्लासेस। वहीं प्रियंका चोपड़ा ने इस फोटो को कैप्शन करते हुए लिखा क्रिसमस स्पिरिट और साथ ही हंसने का इमोजी भी शेयर किया।
आज के लिए इतना ही। लेटेस्ट Bollywood News और हॉट गॉसिप के लिए सब्सक्राइब करें Mayapuri Cut.